जी हाँ साथियों, नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel पर। आज की इस वीडियो में हम आपके लिए लेकर आए हैं हरियाणा में स्कूलों की बढ़ाई गई छुट्टियों का ब्यौरा शिक्षा मंत्री के मुखारबिंद से लाइव। तो वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक सुन लेना, क्या कहा है शिक्षा मंत्री ने स्कूलों को खोलने को लेकर, क्या बताया है टैब बांटने को लेकर और एसएलसी के बारे में, सारे आपके क्वेश्चन दूर हो जाएंगे, इसलिए वीडियो को कंप्लीट देख लेना। चैनल पर पहली बार आए हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। तो लीजिए।
कोरोना काल जो है, कोरोना अभी फिलहाल कंट्रोल में नजर आ रहा है। इसी को लेकर बात करने के लिए हमारे पास पास शिक्षा मंत्री कंवरपाल गुर्जर साहब मौजूद हैं। किस हिसाब से स्कूल खोलने की तैयारी की जाएगी, क्योंकि पहले 30 जून तक जो है छुट्टियां बढ़ाई गई थी, अब क्या प्लानिंग है स्कूल खोलने की? सर, क्या प्लानिंग है जो है स्कूल जो खोले जाएंगे, कब तक खोले जाएंगे?
देखिए, छुट्टी हमने 15 जुलाई तक आगे और बढ़ा दी हैं और अभी स्कूल बंद रहेंगे।
जी।
लेकिन जैसे अभी कोरोना के पेशेंट बहुत कम हो गए, लगभग लगभग पूरी तरीके से कंट्रोल में है, ना के बराबर जैसी स्थिति पे हम पहुंच चुके हैं।
जी।
तो एक उसके लिए एक हौसला बढ़ने की जरूरत भी है ना जी, बच्चों को भी कॉन्फिडेंस पैदा हो, बच्चों में भी और अभिभावकों में भी।
जी।
तो उसका हम एक थोड़ा इंतजार कर रहे हैं और अगर ये स्थिति लगातार कुछ टाइम तक रहती है तो उसके बाद निश्चित तौर से स्कूल खोलने पर हम विचार करेंगे।
एक एसएलसी विवाद भी छिड़ा हुआ है, कहीं ना कहीं स्कूल के दो जो ओनर्स हैं वो आरोप लगा रहे हैं कि जो सरकारी स्कूल में सरकार उनके बच्चों को चुरा रही है, बिना एसएलसी के एडमिशन दे रही है।
देखिए, पहले इस प्रकार की स्थिति कभी आई नहीं है, लेकिन अब की बार इस प्रकार की स्थिति है।
जी।
अब ये नियम है कि हम किसी बच्चे को शिक्षा देने से इनकार नहीं कर सकते।
जी।
राइट टू एजुकेशन जो है तो उसके तहत हम उसको शिक्षा देने के लिए बाध्य हैं, हमें देनी है उसको शिक्षा। लेकिन जो लोग स्कूल हैं उनको भी उनके जो ड्यूज हैं उनको मिलने चाहिए, ये भी सही बात है। तो निश्चित तौर से उस पर हम कोई ना कोई निर्णय लेंगे। और मार्गदर्शन के लिए मैं समझता हूँ कि अभी पंजाब का एक केस हाई कोर्ट में लगा हुआ है, शायद 7 तारीख है उसमें, तो जो भी कोर्ट उसमें निर्णय देगा उसको भी हम ध्यान में रखते हुए कोई ना कोई निर्णय लेंगे।
साथ ही एक आरोप ये भी लगा रहे हैं जो एक सौ चौंतीस ए के तहत जो पढ़ाई होती है उसका जो भुगतान सरकार को स्कूलों को करना होता है वो भी अभी पेंडिंग है कहीं ना कहीं।
हाँ, देखिए, काफी भुगतान तो हमने कर दिया उसका, लेकिन कुछ भुगतान बाकी है, तो जल्दी वो भुगतान हम सब स्कूलों का कर देंगे।
जिस प्रकार से सर पिछले डेढ़ साल से ऊपर का समय हो गया है, कोरोना की वजह से बच्चों की पढ़ाई प्रभावित है, आपकी तरफ से एक बयान दिया गया था कि बच्चों को टैब देने की जो सुविधा है, कहीं ना कहीं जो ग्रामीण तबके के जो बच्चे हैं उनको ज्यादा से ज्यादा पढ़ाया जा सके, वो टैब देने का विचार कब तक है, कब तक ये जो पूरा प्लान है ये सिरे चढ़ेगा?
देखिए, उसके लिए जो पैसा था वो सैंक्शन हो चुका है, मुख्यमंत्री जी ने उसको मंजूरी दे दी है और जल्दी हम उसका इंतजाम करेंगे।
धन्यवाद। तो ये थे शिक्षा मंत्री कंवरपाल गुर्जर साहब, जिनका साफ तौर पे कहना है कि जो छुट्टियां हैं वो पंद्रह दिन के लिए और बढ़ा दी गई हैं। 15 जुलाई तक अभी स्कूल बंद रहेंगे। क-, कोरोना कंट्रोल में है, हालांकि अभी अभिभावकों में और बच्चों में डर है, उसको देखते हुए पंद्रह दिन की यह छुट्टियां और बढ़ाई गई हैं।
जी हाँ साथियों, ये थी पूरी अपडेट शिक्षा मंत्री हरियाणा माननीय कंवरपाल गुर्जर जी द्वारा लाइव। तो साथियों, कैसी लगी आपको अपडेट? अगर अपडेट अच्छी लगी हो तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना, क्योंकि इस वीडियो की ज़रूरत है हर किसी विद्यार्थी, अभिभावक और अध्यापक को। साथियों, वीडियो को शेयर करने के साथ साथ अगर आपने अभी तक भी चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन वाली घंटी दबा लेना, ताकि आपको मिलती रहे शिक्षा जगत से जुड़ी हुई हर लेटेस्ट अपडेट सबसे पहले सटीक विश्लेषण के साथ। तो साथियों, आज की इस अपडेट में हम लेते हैं आपसे विदा। जल्द मिलेंगे नेक्स्ट अपडेट में, तब तक के लिए नमस्कार, वंदे मातरम, राम राम।